नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए करंट अफेयर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक वर्तमान में कौन क्या है, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट सौ क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेके आया हूँ, वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बिल्कुल डिफरेंट तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में करवाऊंगा उसके बाद सभी क्वेश्चन एक बार फिर से रिवीजन भी करवाने वाला हूँ। फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स, मैं आपको इतनी गारंटी देता हूँ कि पूरा वीडियो देखने के बाद आपको एक एक क्वेश्चन हमेशा के लिए इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये मास्टर वीडियो है, इसमें आपके सभी क्वेश्चन कवर हो जाएंगे वर्तमान में कौन क्या है क्या। तो पूरा वीडियो जरूर देखना। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुए हैं? तो सही आंसर इसका न्यायमूर्ति पीसी घोष। जो न्यायमूर्ति पीसी घोष है ये भारत के पहले लोकपाल नियुक्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किनको लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर इसका ओम बिरला। जो ओम बिरला है इनको लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, हमारे देश के विदेश मंत्री कौन है? तो सही आंसर है एस जयशंकर जो हैं ये हमारे देश के विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो सही आंसर इसका रंजन गोगोई। जो रंजन गोगोई हैं ये हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन है? तो सही आंसर है air marshal R K S Bhadauria. जो air marshal R K S Bhadauria हैं ये नए भारतीय वायुसेना के प्रमुख बने हैं। फ्रेंड्स, इनका नाम है आर के एस भदौरिया और ये जो एयर मार्शल है ये इनकी रैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो सही आंसर है एडमिरल करमवीर सिंह। जो एडमिरल करमवीर सिंह हैं ये भारतीय नौसेना के नए प्रमुख बने हैं। फ्रेंड्स, इनका नाम करमवीर सिंह है और ये जो एडमिरल है ये नौसेना में जो उच्चतम पद होता है उसकी रैंक होती है, यानी कि एडमिरल एडमिरल जो है और करमवीर सिंह की रैंक है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे ना वर्ड आया था वायुसेना। आपको ये पता होना चाहिए कि जो वायुसेना है इसकी स्थापना हुई थी आठ अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस को और हर साल आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। और वायुसेना का जो मुख्यालय है फ्रेंड्स वो नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन था नौसेना का। फ्रेंड्स, जो नौसेना है इसको हम नेवी भी बोलते हैं, ठीक है, और इसका मुख्यालय भी नई दिल्ली में है और भारतीय नौसेना दिवस हर साल चार दिसंबर को मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारतीय थल सेना के प्रमुख कौन है? तो सही आंसर है जनरल विपिन रावत। जनरल विपिन रावत जो है ये भारतीय थल सेना के प्रमुख है। नाम है इनका विपिन रावत, जो जनरल है ये इनकी रैंक है और थल सेना को हम आर्मी भी बोलते हैं, इंडियन आर्मी। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो थल सेना है इसका जो मुख्यालय है वो भी नई दिल्ली में है और थल सेना और जो भारतीय थल सेना है, इसका जो हर साल दिवस मनाया जाता है वो 15 जनवरी को मनाया जाता है। याद रखना है, भारतीय थल सेना दिवस हर साल 15 जनवरी को मनाया जाता है और 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को थल सेना की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। भारतीय तटरक्षक के प्रमुख कौन है? तो सही आंसर है इसका कृष्ण स्वामी नटराजन। जो कृष्ण स्वामी नटराजन है ये भारतीय तटरक्षक के प्रमुख हैं। भारतीय तटरक्षक को इंडियन कोस्ट गार्ड भी कहते हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड यानी भारतीय तटरक्षक की जो स्थापना हुई थी वो 18 अगस्त और 1978 को हुई थी, ये आपको ध्यान रखना है। और इसका जो मुख्यालय फ्रेंड्स वो भी नई दिल्ली में ही है। तटरक्षक दिवस जो है हर साल 1 फरवरी को मनाया जाता है, याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है। और मैंने आपको बताया कृष्ण स्वामी नटराजन जो है ये भारतीय तटरक्षक के प्रमुख है, यानी इंडियन कोस्ट गार्ड के प्रमुख हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, सीमा सुरक्षा बल जिसे कि हम बीएसएफ भी बोलते हैं, इंग्लिश में होता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो सही आंसर है विवेक कुमार जौहरी। जो विवेक कुमार जौहरी हैं ये सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के महानिदेशक हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो सही आंसर है श्री अजीत डोभाल जो हैं ये हमारे देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय कोयला मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो सही आंसर है श्री प्रहलाद जोशी जो हैं ये हमारे देश के केंद्रीय कोयला मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश के गृह मंत्री कौन है? आंसर है अमित शाह जो हैं ये हमारे देश के गृह मंत्री या बोलो होम मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, हमारे देश के उपराष्ट्रपति कौन है? आंसर है वेंकैया नायडू जो हैं ये हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन है? आंसर है इसका अधीर रंजन चौधरी। जो अधीर रंजन चौधरी हैं ये संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन जो हैं अच्छे लेवल के हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स आप पूरा वीडियो जरूर देखना, एक भी क्वेश्चन आपका ऐसा बचेगा नहीं जो मैंने आपको करवाया ना हो। वर्तमान में कौन क्या है, पूरे एक सौ क्वेश्चन है इसमें, ठीक है, वो भी अच्छे लेवल के। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश के वित्त मंत्री कौन बने हैं? आंसर है निर्मला सीतारमन जो हैं ये हमारे देश की वित्त मंत्री हैं। किनको नए गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर है अजय कुमार भल्ला। जो अजय कुमार भल्ला हैं ये हमारे देश के नए गृह सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किनको फिर से उपराष्ट्रपति का सचिव नियुक्त किया गया है? आंसर है आई वी सुब्बा राव। जो आई बी सुब्बा राव हैं ये उपराष्ट्रपति के सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे देश के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? आंसर है सुनील अरोड़ा जो है ये हमारे देश के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हमारे देश के रेल मंत्री कौन हैं? तो आंसर है पीयूष गोयल। जो पीयूष गोयल हैं ये हमारे देश के रेल मंत्री हैं।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, देश के वित्त सचिव के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है इसका राजीव कुमार। जो राजीव कुमार हैं ये हमारे देश के वित्त सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के कानून और न्याय मंत्री कौन है? आंसर है रविशंकर प्रसाद। जो रविशंकर प्रसाद हैं ये हमारे देश के कानून और न्याय मंत्री हैं। हमारे देश के राज्यसभा के सभापति कौन है? आंसर है एम वेंकैया नायडू जो हैं ये हमारे देश के राज्यसभा के सभापति हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के महासचिव कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर है देश दीपक वर्मा। जो देश दीपक वर्मा है ये राज्यसभा के महासचिव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है, राज्यसभा के विपक्ष के नेता कौन है? आंसर है श्री गुलाम नबी आजाद। जो श्री गुलाम नबी आजाद हैं ये राज्यसभा के विपक्ष के नेता हैं। किनको राज्यसभा के नेता के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर है थावरचंद गहलोत। जो थावरचंद गहलोत हैं इनको राज्यसभा के नेता के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? आंसर है हरिवंश नारायण सिंह। जो हरिवंश नारायण सिंह हैं ये राज्यसभा के उपसभापति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है स्नेहलता श्रीवास्तव। जो स्नेहलता श्रीवास्तव हैं ये लोकसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं? तो आंसर है श्री नरेंद्र मोदी जो हैं ये देश के लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है पीके मिश्रा। जो पीके मिश्रा हैं ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इनकी जो अपॉइंटमेंट हुई है ये हाल ही में हुई है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन भी फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए मुख्य सलाहकार कौन बने हैं? आंसर है पीके सिन्हा जो हैं ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए मुख्य सलाहकार बने हैं और इनकी नियुक्ति भी हाल ही में हुई है, तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल कौन है? आंसर है के के वेणुगोपाल। जो के के वेणुगोपाल हैं ये देश के महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल है हमारे देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, थल सेना के अगले उप प्रमुख किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है मनोज मुकुंद नरवाना। जो मनोज मुकुंद नरवाना है ये थल सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे देश के केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री कौन है? आंसर है स्मृति ईरानी। जो स्मृति ईरानी है ये हमारे देश के केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री हैं। देश के मानव संसाधन विकास मंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है रमेश पोखरियाल निशंक। जो रमेश पोखरियाल निशंक हैं ये हमारे देश के मानव संसाधन विकास मंत्री नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? आंसर है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। जो कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है ये हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त हुए हैं।
हमारे देश के रक्षा मंत्री कौन है? आंसर है राजनाथ सिंह। जो राजनाथ सिंह है ये हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, जिसे कि हम बीसीसीआई भी बोलते हैं, कि अध्यक्ष कौन है? आंसर है सौरव गांगुली जो हैं ये नए अध्यक्ष बने हैं भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, जिसे कि हम बीसीसीआई भी बोलते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ये जो बीसीसीआई है इसका मुख्यालय मुंबई में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसका फुल फॉर्म होता है board of cricket, board of control for cricket in India, Hindi में बोलते हैं भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। भारत के विदेश सचिव कौन है? आंसर है विजय केशव गोखले। जो विजय केशव गोखले हैं ये हमारे देश के विदेश सचिव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन कौन है? आंसर है ए के झा जो हैं ये कोल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो करवा रहा हूँ वो आपको ध्यान से समझना है। कोल इंडिया लिमिटेड के अगले चेयरमैन कौन होंगे? आंसर है प्रमोद अग्रवाल। जो प्रमोद अग्रवाल हैं ये कोल इंडिया लिमिटेड के अगले चेयरमैन होंगे। मतलब जो ए के झा हैं ये एक जनवरी दो हज़ार मतलब जनवरी 2020 में इनकी रिटायर 2020 में इनकी रिटायरमेंट हो जाएगी। उसके बाद जो बनेंगे वो प्रमोद अग्रवाल बनेंगे। ठीक है, तो दोनों क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे कि हम इस इसरो भी बोलते हैं, कि अध्यक्ष कौन है? आंसर है के सिवन जो हैं ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे कि हम इसरो भी बोलते हैं, के अध्यक्ष हैं। इसरो का फुल फॉर्म हिंदी में तो ये बता दिया मैंने आपको, इंग्लिश में होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो फ्रेंड्स मुख्यालय है वो बेंगलुरु में है और जो बेंगलुरु है वो कर्नाटक राज्य में है, ये आपको ध्यान रखना है। बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है इसरो का। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, जिसको कि हम डीआरडीओ भी बोलते हैं, के अध्यक्ष कौन है? आंसर है सतीश रेड्डी जो हैं ये रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग यानी डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं और डीआरडीओ का मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, ठीक है यहाँ बल लिख लो, जिसे कि हम सीआरपीएफ भी बोलते हैं, कि महानिदेशक कौन है? आंसर है राजीव राय भटनागर जो है वो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, जिसे कि हम सीआरपीएफ भी बोलते हैं, इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ठीक है, के महानिदेशक है राजीव राय भटनागर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के प्रमुख कौन है? आंसर है अरविंद कुमार जो हैं वो इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के प्रमुख है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए। इस लाइक और शेयर से ही मुझे मोटिवेशन मिलती है और ऐसी वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहूँगा। और हमारे चैनल पर डेली current affairs की वीडियो भी आती है सुबह सुबह, वो वीडियोस भी जरूर देखना, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन करवाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसे कि हम बी ए आर सी भी बोलते हैं, के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अजीत कुमार मोहंती जो हैं ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बेस बी ए आर सी के अध्यक्ष हैं।
भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है राम सेवक शर्मा। जो राम सेवक शर्मा है, ये भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण यानी ट्राई के अध्यक्ष हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर है राजेश रंजन। भारतीय रिजर्व बैंक यानी जिसे कि हम आरबीआई भी बोलते हैं के गवर्नर कौन है? आंसर है श्री शक्तिकांत दास। जो श्री शक्तिकांत दास हैं ये भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के गवर्नर हैं। पेट्रोलियम, इस्पात और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? आंसर है धर्मेंद्र प्रधान जो हैं ये पेट्रोलियम, इस्पात और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं। देश के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है पीयूष गोयल जो हैं इनको देश का वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसायन और उर्वरक मंत्री किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है डीवी सदानंद गौड़ा जो हैं इनको रसायन और उर्वरक मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? आंसर है विनोद कुमार यादव जो हैं, जिसे जो कि वीके यादव भी कहीं कहीं आपको मेंशन होगा एग्जाम में, विनोद कुमार यादव जो है रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं। हमारे देश के सॉलिसिटर जनरल कौन है? आंसर है तुषार मेहता जो हैं ये हमारे देश के सॉलिसिटर जनरल हैं। मौसम विज्ञान के नए अध्यक्ष किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है मृत्युंजय महापात्रा। जो मृत्युंजय महापात्रा हैं इनको मौसम विज्ञान के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन बने हैं? आंसर है नितिन गडकरी जो हैं ये हमारे देश के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं। हमारे देश के राष्ट्रपति कौन है? आंसर है श्री रामनाथ कोविंद जो हैं ये हमारे देश के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के संयुक्त सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है अजय भादु जो हैं ये राष्ट्रपति के संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे देश के नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर है श्री नरेंद्र मोदी जो हैं ये हमारे देश के नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है ग्राहम रीड। जो ग्राहम रीड हैं ये भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच नियुक्त किए गए हैं। एलआईसी के नए चेयरमैन किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है एम आर कुमार जो हैं इनको एलआईसी के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। देश के तीनों सेनाओं का सेना प्रमुख कौन है? आंसर है श्री रामनाथ कोविंद जो कि राष्ट्रपति हैं। आप सभी को पता है जो राष्ट्रपति होते हैं ये तीनों सेनाओं के सेना प्रमुख होते हैं, यानी कि थल सेना, वायु सेना और नौसेना। इन तीनों सेनाओं का जो सेना प्रमुख होता है वो राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति जो है वर्तमान में श्री रामनाथ कोविंद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग जिसे कि हम यूपीएससी भी बोलते हैं कि अध्यक्ष कौन है? आंसर है अरविंद सक्सेना जो है वो संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के अध्यक्ष हैं। यूपीएससी का फुल फॉर्म होता है हिंदी में बताया आपको संघ लोक सेवा आयोग, और इसका जो इंग्लिश में होता है वो होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कर्मचारी चयन आयोग एसएससी का अध्यक्ष कौन है? आंसर है असीम खुराना जो है वो एसएससी के यानी कि इस कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष हैं। railway सुरक्षा बल आरपीएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर है अरुण कुमार जो है वो railway सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ के महानिदेशक हैं। आरपीएफ का फुल फॉर्म होता है इंग्लिश में railway प्रोटेक्शन फोर्स। किनको एमटीएनएल का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर है इसका सुनील कुमार जो है इनको एमटीएनएल का प्रमुख नियुक्त किया गया है। और फ्रेंड्स ये जो एमटीएनएल होता है इसका फुल फॉर्म होता है महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश के नीति आयोग के सीईओ कौन है? आंसर है इसका अमिताभ कांत जो है ये हमारे देश के जो नीति आयोग है इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक कौन है? आंसर इसका कुमार राजेश चंद्र। कुमार राजेश चंद्र जो हैं वो सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी के महानिदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हमारे देश के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? आंसर है सुधीर भार्गव जो हैं ये हमारे देश के मुख्य सूचना आयुक्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे देश के जल शक्ति मंत्री कौन है? आंसर है गजेंद्र सिंह शेखावत जो हैं ये हमारे देश के जल शक्ति मंत्री हैं। कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री कौन बने हैं? आंसर है महेंद्र नाथ पांडे जो हैं ये कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री बने हैं हमारे देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन हैं? आंसर है प्रसून जोशी जो हैं ये केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है प्रकाश जावड़ेकर जो हैं ये सूचना एवं प्रसारण मंत्री हैं हमारे देश के। अगला क्वेश्चन है, कौन पर्यावरण वन कौन पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री नियुक्त किए गए हैं? आंसर है प्रकाश जावड़ेकर जो हैं ये पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री हमारे देश के और सूचना और प्रसारण मंत्री भी प्रकाश जावड़ेकर ही हैं। हमारे देश के नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? आंसर है श्री राजीव कुमार जो हैं ये हमारे देश के नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं और नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्री कौन बने हैं? आंसर है गिरिराज सिंह जो हैं ये पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्री बने हैं हमारे देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रम और श्रम और रोजगार मंत्री कौन बने हैं? आंसर है संतोष गंगवार जो हैं ये हमारे देश के श्रम और रोजगार रोजगार मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के कृषि और क-, किसान कल्याण मंत्री कौन है? आंसर है नरेंद्र सिंह तोमर जो हैं ये हमारे देश के कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश के राजस्व सचिव कौन है? आंसर है अजय भूषण पांडे जो हैं ये हमारे देश के राजस्व सचिव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है ऋषि कुमार शुक्ला जो हैं ये हम ये हमारे देश के सीबीआई के अध्यक्ष हैं। और फ्रेंड जो सीबीआई होता है इसका फुल फॉर्म होता है central bureau of investigation. Central bureau of investigation जो है ये सीबीआई का फुल फॉर्म होता है और हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। याद रखना है, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो जो है सीबीआई का फुल फॉर्म है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन है? आंसर है ए सूर्य प्रकाश जो है ये प्रसार भारती के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी कौन है? आंसर है राजीव महिषी जो है ये हमारे देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जिसको कि हम सीएजी भी बोलते हैं, और इसका फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है comptroller and auditor general of India. याद रखना है, comptroller and auditor general of India जो है सीएजी का फुल फॉर्म होता है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं राजीव महिषी। प्रसार भारती के सीईओ कौन है? आंसर है शशि शेखर वेम्पति जो हैं ये प्रसार भारती के सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवें वित्त आयोग 2015 से 2020 के अध्यक्ष कौन है? आंसर है doctor Y V Reddy. Doctor Y V Reddy हैं ये चौदहवें वित्त आयोग 2015 से लेकर 2020 तक के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग 2020 से लेकर 2025 के अध्यक्ष कौन होंगे? आंसर है एन के सिंह जो हैं ये पंद्रहवें वित्त आयोग 2020 से लेकर 2025 तक के अध्यक्ष होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के अध्यक्ष कौन है? आंसर है इसका वाईसी मोदी जो है ये राष्ट्रीय जांच एजेंसी, जिसे कि हम एनआईए भी बोलते हैं, इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के अध्यक्ष हैं वाईसी मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू के अध्यक्ष कौन है? तो सही आंसर है इसका रेखा शर्मा जो है ये राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एनसीडब्ल्यू के अध्यक्ष हैं। और फ्रेंड्स ये जो एनसीडब्ल्यू है इसका फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई के अध्यक्ष कौन है? तो आंसर है इसका नागेंद्र नाथ सिन्हा जो हैं वो राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई के अध्यक्ष हैं। और एनएचएआई का जो फुल फॉर्म होता है इंग्लिश में होता है national highway authority of India और इसके अध्यक्ष हैं नागेंद्र नाथ सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अशोक कुमार माथुर जो हैं ये भारत में सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएनबी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है एस एस मल्लिकार्जुन राव जो हैं ये पीएनबी के नए अध्यक्ष बने हैं। पीएनबी का फुल फॉर्म होता है Punjab national bank. Next question कर लेते हैं, आईसीसी के सीईओ कौन बने हैं? आंसर है जो मनु साहनी है ये आईसीसी के सीईओ बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है आईसीसी। आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, हिंदी में बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। इसका जो मुख्यालय है वो अबू धाबी में है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है शशांक मनोहर जो है वो आईसीसी के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिडबी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है इसका मोहम्मद मुस्तफ़ा। जो मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं ये सिडबी के अध्यक्ष हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है सिडबी, आपको सिडबी का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। सिडबी का फुल फॉर्म होता है small industrial development bank of India. और फ्रेंड्स अगर आपसे इसका मुख्यालय पूछा जाए तो फ्रेंड्स वो है उत्तर प्रदेश का जो लखनऊ शहर है वहाँ पे सिडबी का मुख्यालय है। और हिंदी में इसका फ्रेंड्स फुल फॉर्म होता है भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है रजनीश कुमार जो हैं वो एसबीआई के अध्यक्ष हैं। एसबीआई का फुल फॉर्म होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और इसका जो मुख्यालय है वो मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है विजेंद्र पाल सिंह जो हैं वो भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफटीआईआई के अध्यक्ष हैं। और फ्रेंड्स ये जो वर्ड है एफटीआईआई, इसका जो फुल फॉर्म फ्रेंड्स इंग्लिश में होता है वो होता है film and television institute of India. Hindi में बोलते हैं भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान और इसका अध्यक्ष है विजेंद्र पाल सिंह। फ्रेंड्स इसके बाद जो मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन इसी वीडियो में जल्दी से याद हो जाएंगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, research and analysis wing R A W जिसको कि हम रॉ भी बोलते हैं, के प्रमुख कौन है? तो सही आंसर है इसका सामंत गोयल। जो सामंत गोयल हैं ये रिसर्च एंड एनालिसिस विंग जिसे कि हम रॉ भी बोलते हैं के प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया हॉकी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है मुश्ताक अहमद जो हैं वो इंडिया हॉकी के अध्यक्ष हैं। वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है डेविस मलपास जो हैं ये वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कप्तान कौन है? आंसर है मिताली राज जो हैं ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, इसके बाद मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ सभी क्वेश्चंस का। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के कप्तान कौन है? आंसर है विराट कोहली जो हैं ये भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 100 क्वेश्चन करवाए। अब मैंने आपको बताया था कि जब 100 क्वेश्चन करवा दूंगा उसके बाद फिर से रिवीजन भी करवाने वाला हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल पे बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी का करंट अफेयर की वीडियो आती है हर दिन, ठीक है। इतनी बेस्ट की फ्रेंड्स पूरे यूट्यूब पे आपको ऐसी ऐसा करंट अफेयर नहीं मिलेगा और साथ में पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाता है। तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मेरा एक मैथ का चैनल भी है, मैथ के चैनल का नाम है maths by Ravi study I Q G K. बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का मैथ भी पढ़ाया गया है। आप मुझसे टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे भी जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से चैनल का नाम है। तो फ्रेंड्स हम अब रिवीजन स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि पहले आप पढ़ो, फिर रिवीजन करो और उसके बाद टेस्ट दे दो। तो मैं आपको इसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ और ये सबसे बेस्ट तरीका होता है किसी भी चीज़ को पढ़ने का, समझने का और याद करने का। तो रिवीजन स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है न्यायमूर्ति पीसी घोष। किनको लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? आंसर है ओम बिरला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश के विदेश मंत्री कौन है? आंसर है एस जयशंकर। हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश कौन है? आंसर है रंजन गोगोई। भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन है? आंसर है air marshal R K S Bhadauria. भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? आंसर है एडमिरल करमवीर सिंह। भारतीय थल सेना के प्रमुख कौन है? आंसर है जनरल बिपिन रावत। भारतीय तटरक्षक के प्रमुख कौन है? आंसर है कृष्ण स्वामी नटराजन। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर है विवेक कुमार जौहरी। देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? आंसर है श्री अजीत डोभाल। केंद्रीय कोयला मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है श्री प्रहलाद जोशी। हमारे देश के गृह मंत्री कौन है? आंसर है अमित शाह। हमारे देश के उपराष्ट्रपति कौन है? आंसर है वेंकैया नायडू। संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अधीर रंजन चौधरी। हमारे देश के वित्त मंत्री कौन बने हैं? आंसर है इसका निर्मला सीतारमन। किनको नए गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर है अजय कुमार भल्ला। किनको फिर से उपराष्ट्रपति का सचिव नियुक्त किया गया है? आंसर है आईवी सुब्बा राव। हमारे देश के मुख्य सूचना चुनाव आयुक्त कौन है? आंसर है सुनील अरोड़ा। हमारे देश के रेल मंत्री कौन है? आंसर है पीयूष गोयल। देश के वित्त सचिव के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है राजीव कुमार। भारत के कानून और न्याय मंत्री कौन है? आंसर है रविशंकर प्रसाद। हमारे देश के राज्यसभा के सभापति कौन है? आंसर है एम वेंकैया नायडू। राज्यसभा के महासचिव कौन है? आंसर है देश दीपक वर्मा। राज्यसभा के विपक्ष के नेता कौन है? आंसर है श्री गुलाम नबी आजाद।
किनको राज्यसभा के नेता के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर है थावरचंद गहलोत। राज्यसभा के उपसभापति कौन है? आंसर है हरिवंश नारायण सिंह। लोकसभा के महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है स्नेहलता श्रीवास्तव। देश के लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं? आंसर है श्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है पी के मिश्रा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए मुख्य सलाहकार कौन बने हैं? आंसर है पी के सिन्हा। देश के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल कौन है? आंसर है के के वेणुगोपाल। थल सेना के अगले उप प्रमुख कौन नियुक्त, किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है मनोज मुकुंद नरवणे। हमारे देश के केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री कौन है? आंसर है स्मृति ईरानी। देश के मानव संसाधन विकास मंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है रमेश पोखरियाल निशंक। हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? आंसर है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। और फ्रेंड्स, अगर मैंने आपको जल मंत्री के बारे में नहीं बताया तो याद रखना है गजेंद्र सिंह शेखावत जो हैं ये हमारे देश के जल मंत्री हैं, ठीक है, याद रखना है आपको। जल शक्ति मंत्रालय जो है गजेंद्र सिंह शेखावत के पास है। अगर मैंने आपको वो क्वेश्चन नहीं करवाया है तो याद रखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम हमारे देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? आंसर है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। हमारे देश के रक्षा मंत्री कौन है? आंसर है राजनाथ सिंह। भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है सौरव गांगुली। भारत के विदेश सचिव कौन है? आंसर है Vijay Keshav Gokhale. Coal India limited के चेयरमैन कौन है? आंसर है A K Jha. Coal India limited के अगले चेयरमैन कौन बनेंगे? आंसर है प्रमोद अग्रवाल। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? आंसर है श्री के सिवन। रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? आंसर है सतीश रेड्डी। भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? आंसर है सुरजीत देशवाल। केंद्रीय रिजर्व पुलिस सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर है Rajiv Rai Bhatnagar. Intelligence bureau IB के प्रमुख कौन है? आंसर है अरविंद कुमार। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बीएआरसी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अजीत कुमार मोहंती। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है राम सेवक शर्मा। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर है राजेश रंजन। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के गवर्नर कौन है? आंसर है श्री शक्तिकांत दास। पेट्रोलियम, इस्पात और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? आंसर है धर्मेंद्र प्रधान। देश के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है पीयूष गोयल। रसायन और उर्वरक मंत्री किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है डीवी सदानंद गौड़ा।
रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? आंसर है विनोद कुमार यादव। हमारे देश के सॉलिसिटर जनरल कौन है? आंसर है तुषार मेहता। मौसम विज्ञान के नए अध्यक्ष किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है मृत्युंजय महापात्रा। हमारे देश के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन बने हैं? आंसर है नितिन गडकरी। हमारे देश के राष्ट्रपति कौन है? आंसर है श्री रामनाथ कोविंद। राष्ट्रपति के संयुक्त सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है अजय भादु। हमारे देश के नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर है श्री नरेंद्र मोदी। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है ग्राहम रीड। एलआईसी के नए चेयरमैन किनको नियुक्त किया गया है? आंसर है एम आर कुमार। देश के तीनों सेनाओं का सेना प्रमुख कौन है? आंसर है श्री रामनाथ कोविंद, जो कि राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अरविंद सक्सेना। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है असीम खुराना। रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर है अरुण कुमार। किनको एमटीएनएल का प्रमुख नियुक्त किया गया है? आंसर है सुनील कुमार। हमारे देश के नीति आयोग के सीईओ कौन है? आंसर है अमिताभ कांत। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक कौन है? आंसर है इसका कुमार राजेश चंद्र। हमारे देश के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? आंसर है सुधीर भार्गव। हमारे देश के जल शक्ति मंत्री कौन है? आंसर है गजेंद्र सिंह शेखावत। कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री कौन बने हैं? आंसर है महेंद्रनाथ पांडे। केंद्रीय फ़िल्म प्रमाणन बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन है? आंसर है प्रसून जोशी। सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है प्रकाश जावड़ेकर। कौन पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री नियुक्त किए गए हैं? आंसर है प्रकाश जावड़ेकर। हमारे देश के नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? आंसर है श्री राजीव कुमार। पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्री कौन है? आंसर है गिरिराज सिंह। श्रम और रोज़गार मंत्री कौन बने हैं? आंसर है संतोष गंगवार। देश के कृषि और किसान कल्याण मंत्री कौन है? आंसर है नरेंद्र सिंह तोमर। हमारे देश के राजस्व सचिव कौन है? आंसर है अजय भूषण पांडे। सीबीआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है ऋषि कुमार शुक्ला। प्रसार भारती के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अ सूर्य प्रकाश। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी कौन है? आंसर है राजीव महर्षि। प्रसार भारती के सीईओ कौन है? आंसर है शशि शेखर वेम्पति।
चौदहवें वित्त आयोग 2015 से 2020 के अध्यक्ष कौन है? आंसर है डॉक्टर why we Reddy. पंद्रहवें वित्त आयोग 2020 से 2025 के अध्यक्ष कौन होंगे? आंसर है एन के सिंह। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के अध्यक्ष कौन है? आंसर है वाईसी मोदी। राष्ट्रीय फिल्म आयोग एनसीडब्ल्यू के अध्यक्ष कौन है? आंसर है रेखा शर्मा। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है नागेंद्र नाथ सिन्हा। भारत में सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अशोक कुमार माथुर। पीएनबी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है एस एस मल्लिकार्जुन राव। आईसीसी के सीईओ कौन बने हैं? आंसर है मनु साहनी। आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है शशांक मनोहर। सिडबी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है मोहम्मद मुस्तफ़ा। एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है रजनीश कुमार। भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? आंसर है Vijendra Pal Singh. Research and analysis wing RAW के प्रमुख कौन है? आंसर है सामंत गोयल। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है अजय त्यागी। इंडिया हॉकी के अध्यक्ष कौन है? आंसर है मुश्ताक अहमद। वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? आंसर है इसका डेविस मलपास। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कप्तान कौन है? आंसर है इसका मिताली राज। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के कप्तान कौन है? आंसर इसका विराट कोहली जो है ये भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 100 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद 100 क्वेश्चन मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी का पढ़ाया मैंने आपको, सभी क्वेश्चन बेस्ट क्वालिटी के थे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, मेरी पूरी कोशिश थी कि जितने भी क्वेश्चन होते हैं वर्तमान में कौन क्या है वो सभी मैंने इस वीडियो में कवर कर दिए हैं। फ्रेंड्स हमारे चैनल पर डेली current affairs की वीडियो भी आती है, बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का करंट अफेयर पढ़ाया जाता है और पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाता है हर दिन। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि फ्रेंड्स और भी जो स्टूडेंट्स हैं चैनल के साथ जुड़ सकें। मेरा मैथ का चैनल भी है maths by Ravi study I Q G K, इसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 100 क्वेश्चन करवाए, उसके बाद 100 क्वेश्चन मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया और मैंने आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है। पहले मैंने आपको पढ़ाया है, फिर रिवीजन करवाया, अब मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स सबसे बेस्ट बेहतरीन तरीका होता है कि पहले आप पढ़ो, फिर रिवीजन करो और उसके बाद टेस्ट दे दो। तो स्टार्ट करते हैं टेस्ट, और टेस्ट के लिए आपको ऑल द बेस्ट. फ्रेंड्स ये 10 क्वेश्चन है, इनका जो आंसर है आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुए हैं? हमारे देश के विदेश मंत्री कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं?
सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? हमारे देश का रेल मंत्री कौन है? देश के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल कौन है? हमारे देश के केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री कौन है? भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का अध्यक्ष कौन है? फ्रेंड्स, मैंने आपको ये सौ क्वेश्चन करवाए, सौ क्वेश्चन रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए अगर आपको वीडियो सच में पसंद आई है तो। ठीक है फ्रेंड्स, और आप आप मेरे फेस टेलीग्राम को, इंस्टाग्राम को और फेसबुक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाम है Ravi study I Q G K. ठीक है, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। और मेरा मैथ का चैनल है maths by Ravi study I Q G K. तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.